जरूरत भी नहीं। पद्मावती फिल्म नहीं, बल्कि राजपूतों का अपमान और ये असहनीय है। ये कहना है क्षत्रिय युवक संघ के प्रमुख और राजपूत फाउंडेशन के संस्थापक भगवान सिंह रोलसाहबसर का। जी मीडिया से एक्सक्लूसिव बातचीत में रोलसाहबसर ने कहा कि राजपूत समाज उत्तेजित और उद्वेलित है। हमारा इतिहास बलिदान के खून से रंगा है, जिसने केसरिया की आन बान और शान के लिए कुर्बानी दी और जौहर किया। चाहे कोई भी इतिहास को छेड़े, ये बर्दाश्त नहीं। कोई भी हमें गाली दे और हम सहन कर लें, ये संभव नहीं। संवाददाता योगेश शर्मा ने की राजपूत समाज के प्रतिष्ठित व्यक्तित्व रोलसाहबसर से खास बातचीत।
पद्मावती फिल्म को लेकर पूरे देश ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में चर्चा है। फिल्म अभी रिलीज नहीं हुई है, लेकिन उससे पहले ही विवाद चारों ओर पसर चुका है। राजपूत समाज आंदोलनरत है। हमारे साथ हैं राजपूत समाज के प्रमुख पुरोधा, क्षत्रिय युवक संघ के प्रदेश के प्रमुख और इसके साथ ही फाउंडेशन के संस्थापक। हम बात करेंगे उनसे। भगवान सिंह रोलसाहब सर, आप किस तरह से देखते हैं इस पूरे मसले को लेकर, इस विवाद को लेकर?
जो फिल्म बनाने वाले आज से पहले भी फिल्में बनाते रहे हैं, अब की बार ये इतना ज़बरदस्त विरोध हुआ, ये उन्होंने कभी कल्पना नहीं की थी कि हमारे कौन से दृश्य से क्या प्रभाव पड़ेगा। और राजपूतों का इतिहास किस प्रकार का है, इसको कोई बताने की आवश्यकता नहीं है। चरित्र के दृष्टिकोण से राजपूतों का चरित्र ही ऐसा रहा है कि थोड़ी बहुत भी उसके ऊपर कोई छांटा डाल दे तो वो बुरा लगता है। जिस किसी ने भी सुना है, केवल राजपूत ने नहीं, लेकिन जिस किसी ने भी इस पद्मावती के बारे में सुना है, सबका हृदय पर ठोस पहुंची है। इसलिए इसके ऊपर बैन लगने की जो बात कही जा रही है वो वाजिब लगती है। सबसे बड़ा संदेह यह है कि यदि कोई सिनेमा वाला उसको देख सकता है, कोई पत्रकार देख सकता है, कोई फिल्म वाली देख सकता है, और जो लोग मांग कर रहे हैं हमको दिखाओ, उनको दिखाया नहीं जा रहा है, इसका मतलब कोई न कोई षड्यंत्र है, या फिर इसके पीछे कमाई का कि इसका जितना विरोध होगा उतनी अच्छी चलेगी। तो अच्छी तो तब चलेगी ना जिसको चलने देंगे।
एक दृश्य है जहाँ पर घूमर नृत्य जो हो रहा है, उस घूमर नृत्य को लेकर भी जो इतिहास में पढ़ा गया वो यही है कि वो केवल जनानी डोडी पर होता है, लेकिन फिल्म में उस तरीके से अलग कुछ दिखाया गया है।
घूमर आज भी करती है हमारी महिलाएं, ये दिखाना ही अपने आप में घूमर नृत्य को, जो कि हमारे परिवारों के सिवाय बाहर का कोई नहीं देखता, परिवारों में केवल महिलाएं देखती है, पुरुष का घर का घर का मालिक भी नहीं देखता है, तो उसको इस तरह से दिखाने हमारी परंपराओं के खिलाफ पड़ता है।
राजे रजवाड़ों के बारे में जिस तरह से टिप्पणी हुई जावेद अख्तर की,
राजा महाराजाओं की बात नहीं है, छोटे छोटे ठिकानेदारों ने भी अंग्रेजों के विरुद्ध लड़ रहे थे। ऐसे में ये इस प्रकार की टिप्पणी देना अपमानजनक टिप्पणी है। जावेद अख्तर, मुझे ऐसा लगता है कि क्यों ऐसा कर रहे हैं, उनको ऐसा नहीं करना चाहिए, लेकिन उनको भी इसके परिणाम भुगतने पड़ेंगे। जैसा लोगों को उग्रता है, उस उग्रता का आखिर जाकर के परिणाम कितना भयंकर होगा। लेकिन जावेद अख्तर का इस प्रकार से बयानबाजी करना बिल्कुल ही वाजिब नहीं है, उसको कोई सहन नहीं करेगा।
राजस्थान में क्योंकि पूरे राजपूत समाज के अंदर क्षत्रिय युवक संघ का, भगवान सिंह रोलसाहबसर का जो संदेश है वो सबसे महत्वपूर्ण होता है। फिल्म को लेकर जिस तरह से पूरा समाज और सर्व समाज ही कहा जा सकता है, यहाँ तक कि मुस्लिम संगठन भी राजपूत समाज के साथ खड़े हैं, तो ऐसे में आपका क्या संदेश रहेगा?
मुद्दा संवेदनशील है और भावनाओं से जुड़ा हुआ है, तो जो, जो लोग इस प्रकार की उग्रता दिखा रहे हैं उनको भी धैर्य रखना चाहिए। लेकिन जो उग्रता है ये तो बनी रहेगी जब तक इनका कोई समाधान नहीं किया जाएगा। लेकिन यहाँ तो बिल्कुल ही चरित्र पर आरोप लगता है, वो कोई सहन नहीं करेगा। इस प्रकार का बिना कोई योजना के इतिहास का कोई इतिहास से संबंधित कोई भी फिल्म नहीं बनानी चाहिए।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। और जिस तरह से भगवान सिंह जी ने अपनी बात कही और एक क्षत्रिय युवक संघ का राजपूत समाज में एक संदेश जाता है, वो संदेश यही है कि इस तरह की फिल्में नहीं बननी चाहिए। कैमरा जर्नलिस्ट धर्मेंद्र के साथ योगेश शर्मा, जी मीडिया, जयपुर।
पीएम नरेंद्र मोदी के।